नमस्कार, स्वागत है Bharat Yojna पे। Now PTI protest plan during SCO summit, political terrorism, Pakistan minister Ahsan Iqbal. तो अब जो है यहाँ पे एक news सामने आया हुआ है Pakistan की तरफ से, पड़ोसी देश की तरफ से। ये Pakistan ब्लेम कर रहा है India को कि जो भी यहाँ Pakistan में हो रहा है वो India की वजह से हो रहा है। पड़ोसी देश का एजेंडा, Pakistan के मंत्री ने बिना नाम लिए भारत के खिलाफ उगला जहर। पीटीआई के प्रदर्शन पर कही ये बड़ी बात। पीटीआई जो है वो इमरान खान की पार्टी है, वहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहा है, तो उन्हीं को लेके, उसी चीज को लेके भारत के ऊपर यहाँ पे ब्लेम किया जा रहा है पाकिस्तानी मिनिस्टर की तरफ से। Pakistan के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान की पार्टी पीटीआई ने 15 अक्टूबर को संसद के सामने प्रदर्शन का ऐलान किया है। उसी समय Pakistan SCO सम्मेलन की मेजबान कर रहा होगा। इसे लेकर Pakistan के मंत्री ने पीटीआई पर हमला बोला है और इसे Pakistan के दुश्मनों का एजेंडा बताया है। Pakistan ने शंघाई सहयोग संगठन SCO के शिखर सम्मेलन को लेकर भारत पर बेबुनियाद आरोप लगाते हुए हमला बोला है। भारत का नाम लिए बिना Pakistan के मंत्री अहसान इकबाल ने कहा कि Pakistan के हम साया मुल्क पड़ोसी देश का एजेंडा SCO सम्मेलन में बाधा पहुंचाने का है। वो बोल रहे हैं कि sco summit Pakistan में हो रहा है, उससे भारत को तकलीफ हो रहा है। इकबाल ने 15 अक्टूबर को Pakistan की संसद के पास इमरान खान की पार्टी पीटीआई के विरोध प्रदर्शन की अपील की आलोचना की और उसे पड़ोसी देश और Pakistan विरोधियों के एजेंडे का अनुरूप बताया है। नाम लिए बिना भारत पर आरोप। शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इकबाल ने कहा, पीटीआई विरोध प्रदर्शन करके चाहती है दुनिया को Pakistan का अच्छा चेहरा ना देखने को मिले, बल्कि Pakistan का टीयर गैस और प्रदर्शन वाला चेहरा देखने को मिले। उन्होंने सवाल किया, पीटीआई किसके एजेंडे पर अमल कर रही है, किसके कहने पे ये सब जो प्रोटेस्ट हो रहा है वो किसके कहने पे कर रहा है पीटीआई? क्या ये Pakistan का एजेंडा है या Pakistan के दुश्मनों का एजेंडा है या हमारे पड़ोसी मुल्क का एजेंडा है जो खुद परेशान है कि Pakistan इतने बड़े मंच पर जगह क्यों बना रहा है? पीटीआई को जवाब देना होगा। ये इनडायरेक्टली भारत को बोल रहा है कि भारत को यहाँ पे चिढ़ है कि Pakistan में sco summit हो रहा है। कराची विस्फोट से जुड़ा कनेक्शन। Pakistan के योजना मंत्री ने अब इसमें कोई संदेह नहीं है कि कराची में आतंकवाद और इस्लामाबाद में राजनीतिक आतंकवाद की अपील एक जैसी है। इसका स्क्रिप्ट राइट एक ही शख्स है जो एक तरफ विस्फोटक हमले करने के लिए आतंकवादियों का इस्तेमाल कर रहा था और दूसरी तरफ अराजकता फैलाने और Pakistan के महत्वपूर्ण हितों को कमजोर करने के लिए पीटीआई का इस्तेमाल कर रहा है। इकबाल ने पीटीआई समर्थकों से अपील की है कि जो लोग वास्तव में बदलाव और विकास चाहते हैं वे अपनी पार्टी के काम से होने वाले देश के नुकसान को पहुंचाने। मंत्री ने यह भी कहा कि 2014 में पीटीआई के विरोध प्रदर्शन के चलते चीनी राष्ट्रपति की Pakistan यात्रा में देरी हुई थी। पीटीआई पर सरकार के आर्थिक सुधार के प्रयासों को कमजोर करने का आरोप लगाया है और उसके समर्थकों से इसे पहचानने को कहा है। Jaishankar की हाँ से Pakistan खुश, मगर क्या रिश्ते पर जमीनी फर्क निकलेगी? जानिए क्या है एक्सपर्ट का राय। वहां से Pakistan से जब इनविटेशन आया था मोदी जी को कि यहाँ पे sco summit हो रहा है यहाँ तो मीटिंग में आने के लिए, तो मोदी जी तो इस बार जा नहीं पाएंगे, उसके जगह यहाँ पे Jaishankar साहब जा रहे हैं। तो Jaishankar साहब ने उस मीटिंग को जैसे ही हाँ बोला, इनविटेशन को हाँ बोला, तो वैसे ही Pakistan के जो कुछ समर्थक है वो खुश हुए। विदेश मंत्री s Jaishankar इस महीने में आखिरी में शंघाई सहयोग संगठन SCO शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए Pakistan का दौरा करेंगे। लगभग 10 साल में पहली बार वे Pakistan जा रहे हैं। उनके हाँ करते ही Pakistan के हुक्मरान खुश हो गए, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि अगर भारत इस सम्मेलन में शामिल होने के लिए नहीं आएगा तो उसकी बड़ी बदनामी होगी। लेकिन क्या इससे दोनों देशों के बीच रिश्ते का जमी बर्फ पिघलेगी? कूटनीतिक मामलों में जानकार इस पर क्या कहते हैं? विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल के अनुसार Jaishankar 15-16 अक्टूबर को इस्लामाबाद में SCO लीडर के साथ बैठक करेंगे। इससे कई लोगों को भारत और Pakistan के बीच में रिश्तों में सुधार की उम्मीद बढ़ी है, लेकिन कूटनीतिक मामलों के जानकार इसे सिर्फ एक नियमित मुलाकात भर मानते हैं। उनका मानना है कि इससे दोनों देशों के मौजूदा रिश्तों पर कोई असर नहीं होने वाला है। Jaishankar ने भी पिछले हफ्ते साफ कर दिया था कि वह एक मल्टी लेवल कार्यक्रम के लिए जा रहे हैं, वहां भारत Pakistan संबंधों पर कोई भी चर्चा नहीं किया जाएगा। तो यह साफ हो चुका है कि वहां पे कोई भी India Pakistan का रिलेशन के लिए बात के लिए नहीं जा रहे हैं। वहाँ मल्टी लेवल कार्यक्रम जो होगा उस कारण से जा रहे हैं। वहाँ पर russia china आएगा इस कारण से। 2020 का माहौल होता तो कतई नहीं जाता भारत। एक रिपोर्ट के मुताबिक कुगेलमैन ने कहा, Jaishankar इसलिए भी जा रहे हैं क्योंकि दोनों देशों के बीच माहौल बीते कुछ महीनों से काफी हद तक स्थिर है। सीमा पर गोलीबारी रुकी हुई है, आतंक की घटनाएं भी काफी कम हुई है। हाँ, अगर यही सम्मेलन 2020 में होता तो निश्चित रूप से Jaishankar इसमें शामिल नहीं होते। जेएनयू के school of international studies associate professor Rajan Kumar ने कहा, सिक्योरिटी दोनों देशों के बीच रिश्ते में एक बड़ी बाधा है। भारत आतंक का खात्मा होने तक बात करने को तैयार नहीं है। SCO summit से पहले Pakistan में धमाका, दो चीनी नागरिकों की मौत, चीन ने क्या कहा? देखिए, आपको मालूम है कि अभी 15-16 अक्टूबर को Jaishankar साहब जाएंगे, वहां SCO summit होगा। तो जब russia आएगा, china आएगा, भारत आएगा और भी देश है, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तो इतने सारे देश आएंगे, तो उसके लिए सिक्योरिटी भी उतने ही टाइट होना चाहिए। तो सिक्योरिटी के मामले में अभी बहुत कंसर्न हो रहा है कि अभी हाल ही में दो चाइनीज नागरिक की वहां पे मौत हो गई है। Pakistan के कराची एयरपोर्ट के पास हुए एक संदिग्ध आत्मघाती धमाके में चीन के दो नागरिक की मौत हो गई, जबकि कम से कम 10 अन्य लोग घायल हुए हैं। तो एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी कंसर्न वहां पे उठाया है कि क्या SCO summit हो पाएगा भी, लोग आएंगे या फिर उसको पोस्टपोन कर दिया जाएगा। इससे Pakistan को बहुत दिक्कत हो रहा है। एक तीसरा शव भी बरामद हुआ, जिसके बारे में समझा जा रहा है कि ये हमलावर का हो सकता है। ये हमलावर तब हुआ जब 15-16 अक्टूबर को Pakistan में शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी SCO का समिट होने जा रहा है। इस समिट में भारत के विदेश मंत्री s Jaishankar भी शामिल होने वाले हैं। Pakistan में चीनी दूतावास ने कहा कि रविवार रात को हुआ धमाका सिंध प्रांत में एक ऊर्जा परियोजना में काम करने वाले चीनी इंजीनियरों के कारवां को निशाना बनाकर किया गया आतंकवादी हमला था। अलगाववाद Balochistan liberation army BLA ने इस हमले की जिम्मेदारी ली है, जो कि हाल के सालों में Pakistan में विकास से जुड़ी परियोजनाओं में शामिल चीनी नागरिकों पर हमला करता आ रहा है। बलूचिस्तान आपको मालूम है क्योंकि बलूचिस्तान में ही जो है मटेरियल जो पाया जाता है, वहाँ पे जो पोर्ट है, तो उस पोर्ट का भी फायदा बलूचिस्तान को मिलता नहीं है। बलूचिस्तान समझिए एक तरीका से Pakistan से पूरा कटा कटा हुआ रहता है, कोई भी डेवलपमेंट वहाँ नहीं हुआ है और वही रूट से होके ही china जो है अपना एक रूट बना रहा है। तो उस कारण से ही बलूचिस्तान बहुत गुस्सा है और जब भी वहाँ पे चाइनीज वर्कर काम करने आते हैं तो उसको निशाना बनाया जाता है। अमेरिका में Pakistan के राजदूत रहे हुसैन हक्कानी ने चीनी नागरिकों की मौत पर ट्वीट कर कहा, 1995 में कराची में आतंकवादियों ने अमेरिकी राजनयिकों की जान ले ली थी। पिछली रात चीनी इंजीनियरिंग चीनी इंजीनियरों को निशाना बनाया गया। इन उनतीस सालों में Pakistan आतंकवादियों और हथियारबंद समूहों को काबू करने में नाकाम रहा। Pakistan ने क्या कहा इस बारे में? सोमवार को जारी बयान में इस चरमपंथी समूह ने कहा कि कराची एयरपोर्ट से आने वाले चीनी इंजीनियरों और निवेशकों के उच्च स्तरीय कारवां को निशाना बनाया। बाद में इस ग्रुप की ओर से कहा गया कि ये एक आत्मघाती हमला था और हमलावर का नाम शाह फहद बताया, जो कि बीएलए के हाथ दस्ते मजीद ब्रिगेड से थे। समाचार एजेंसी राइटर्स ने बीएलए के हवाले से कहा, इस हमले को गाड़ी में इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस का इस्तेमाल करके अंजाम दिया गया। ये हमला रविवार को ग्यारह बजे के करीब हुआ रात में। Pakistan के प्रधानमंत्री ने इस हमले पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि बीती रात कराची में हुई दुखद घटना से गहरा सदमा और दुख पहुंचा है। इस घटना में दो बहुमूल्य चीनी इंजीनियरिंग की जिंदगी चली गई और कई अन्य लोग घायल हुए हैं। मैं इस जंगई कृत्य की निंदा करता हूं और चीनी नेतृत्व, चीनी नागरिकों, खासकर मृतकों के परिजनों के प्रति संवेदनाएं व्यक्त करता हूं। घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूं। इस कायरतापूर्ण घटना को अंजाम देने वाले पाकिस्तानी नहीं हो सकते, बल्कि Pakistan के कट्टर दुश्मन हैं। अपराधियों को चिन्हित करके और कानून के सामने लाने के लिए तत्काल जांच शुरू कर दी गई है। Pakistan हमारे चीनी दोस्त की सुरक्षा के लिए तत्पर है। हम उनकी सुरक्षा और भलाई में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। Pakistan के विदेश मंत्रालय ने कहा कि वो चीनी अधिकारियों से संपर्क में हैं और इस कायराना हमले के लिए जिम्मेदार लोगों को कानून के अनुसार सजा दी जाएगी। मंत्रालय के अनुसार ये आतंकवादी हमला केवल Pakistan पर ही नहीं बल्कि Pakistan और चीन की दोस्ती पर भी हुआ है। इस बर्बर कृत्य के लिए जिम्मेदार लोगों को बख्शा नहीं जाएगा। तो देखिए, अभी आने वाला समय में ये जो घटना हुआ है, इस कारण से sco summit होगा या उसको टाल दिया जाएगा या कहीं और शिफ्ट कर दिया जाएगा कोई और देश में, ये आने वाला समय ही बताएगा, क्योंकि सिक्योरिटी कंसर्न सबसे ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा महत्व अभी सिक्योरिटी का ही रखा जाता है, क्योंकि अगर इतने बड़े बड़े लोग आ रहे हैं देश के, वहाँ पे प्रधानमंत्री आ रहे हैं अलग अलग देश के, तो वहाँ पे सिक्योरिटी को लेके बहुत ही ज़्यादा चिंता बना हुआ रहता है। एक महीने पहले से वहाँ पे सब खाली करवा दिया जाता है और अब ऐसे समय में जैसे करीब आ रहा है डेट, वैसे ही यहाँ पे हमला हो चुका है। और Pakistan उतावला इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे sco summit करने के लिए इसलिए उतावला हो रहा है क्योंकि ये sco summit में बताया जा रहा है कि एक तो यहाँ पे पीस कीप टॉक होगा कि अगल बगल देश का जो जो भी टेंशन है उसको लेके पीस टॉक होगा, फिर यहाँ पे इकोनॉमी को लेके बात हो सकता है, फिर यहाँ क्लाइमेट चेंज को लेके बात हो सकता है। तो Pakistan चाहता है कि इकोनॉमी उसका अच्छा हो, बेहतर हो, तो sco summit करवाएगा तो उससे रिलेशन अच्छा हो जो देश के साथ खराब है। तो उस कारण से Pakistan कोशिश पूरा कर रहा है कि यहाँ पे sco summit हो। तो I hope कि आपको इस वीडियो से समझ में आ गया होगा। नमस्कार, स्वागत है Bharat Yojna पे। Now PTI protest plan during SCO summit, political terrorism, Pakistan minister Ahsan Iqbal. तो अब जो है यहाँ पे एक news सामने आया हुआ है Pakistan की तरफ से, पड़ोसी देश की तरफ से। ये Pakistan ब्लेम कर रहा है India को कि जो भी यहाँ Pakistan में हो रहा है वो India की वजह से हो रहा है। पड़ोसी देश का एजेंडा, Pakistan के मंत्री ने बिना नाम लिए भारत के खिलाफ उगला जहर। पीटीआई के प्रदर्शन पर कही ये बड़ी बात। पीटीआई जो है वो इमरान खान की पार्टी है, वहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहा है, तो उन्हीं को लेके, उसी चीज़ को लेके।